इस वीडियो में बात करेंगे दो बहुत ही ताकतवर चीजों के उपयोग के बारे में। अगर किसी व्यक्ति को वात रोग है, हड्डियों में कमजोरी है, नसों में ब्लॉकेज है, ब्लड प्रेशर हाई रहता है या लो रहता है, आपके शरीर में बहुत ज्यादा weakness रहती है, आपको मधुमेह की समस्या है, आपके अंदर खून की कमी है या फिर खून साफ नहीं है, तो इन सब के लिए एक घरेलू उपाय जानते हैं जो इन सभी बीमारियों को ठीक कर देगा। इस नुस्खे में हम दो चीजों का इस्तेमाल करेंगे। आयुर्वेद की किताब अष्टांग हृदय, जो कि वाग्भट ऋषि ने हजारों वर्ष पहले लिखी थी, उसके अनुसार आज हम इन दोनों चीजों का सेवन कैसे करना है उसके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले जानते हैं कि वो दो चीजें कौन सी हैं। तो वो है Arjun की छाल और काली मिर्च। Friends, आपने Arjun की छाल के फायदे बहुत सारे सुने होंगे, लेकिन अगर इसका सेवन आप काली मिर्च के साथ करते हैं तो इसके क्या-क्या फायदे होंगे वो हम जानेंगे। अगर आपका ब्लड प्रेशर हाई या लो रहता है, आपके अंदर बहुत कमजोरी है, डायबिटीज की समस्या है, खून साफ नहीं है, तो अगर आप इन दोनों चीजों का सेवन करते हैं तो दवाई लेने की भी जरूरत नहीं रहेगी। तो जान लेते हैं कि Arjun की छाल और काली मिर्च का इस्तेमाल कैसे करना है। आपने एक कप दूध लेना है और प्रेफरेबली गाय का लेना है। गैस को ऑन करके दूध को गर्म होने के लिए रख दीजिए। उसके बाद इसमें एक चम्मच Arjun की छाल डाल दीजिए। उसके बाद इसमें दो चुटकी काली मिर्च डाल दीजिए। जब यह दूध पक जाए तो गैस से उतार कर इसे छान लीजिए और हल्का गुनगुना होने पर सिप सिप करके चाय की तरह पी लेना है। जिनका ब्लड प्रेशर हाई रहता है, हार्ट की प्रॉब्लम है, नसों में ब्लॉकेज रहती है, तो इस दूध को पीने से आपको बहुत फायदा होगा। वायु रोग के लिए इसको कैसे पीना है? जिन लोगों को वात रोग की समस्या है, शरीर में दर्दें बहुत रहती हैं, जॉइंट पेन्स रहती हैं, हड्डियां कमजोर लगती हैं, उन लोगों ने एक गिलास पानी लेना है, उसमें आधा चम्मच Arjun की छाल का पाउडर मिक्स कर लेना है, पानी को उबाल लेना है। उसके बाद इसमें दो चुटकी काली मिर्च का मिक्स करना है। जब पानी अच्छे से उबल जाए तब पानी को गुनगुना करके एक चम्मच शहद के साथ मिक्स करके पी लें। और मधुमेह की समस्या में कैसे इसका सेवन करें, यह तो आप जानते ही हैं कि डायबिटीज वाले लोग मीठा नहीं खा सकते। आपने तांबे के बर्तन में एक गिलास पानी डालकर रख लेना है रात को सोते समय। सुबह इस पानी को स्टील के बर्तन में डालकर उबाल लेना है। इसके अंदर Arjun की छाल का आधा चम्मच और दो चुटकी काली मिर्च का पाउडर डालना है। पानी को उबाल लीजिए। जब पानी थोड़ा कम हो जाए तब इसको छान कर चाय की तरह आपको पी लेना है। जिन लोगों को मधुमेह ज्यादा है या मधुमेह की कोई दवाई खा रहे हैं और उसका भी कोई असर नहीं हो रहा, तो इस तरह Arjun की छाल का सेवन कीजिए, आपको मधुमेह की समस्या में बहुत फायदा होगा।
आपने इसका सेवन सुबह खाली पेट करना है। पुरुषों की अंदरूनी कमजोरी को दूर करने के लिए कैसे इसका सेवन करें? आपने एक गिलास पानी के अंदर आधा चम्मच Arjun की छाल का पाउडर उबालना है। रात को सोते समय इसका सेवन करना है। जिन लोगों के शरीर में बुरा कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है, उन लोगों ने Arjun की छाल का सेवन चाय की तरह करना है। यह नुस्खा वात, पित्त और कफ तीनों समस्याओं के लिए बहुत फायदेमंद है। खून की एसिडिटी, सीने की एसिडिटी और दोनों तरह की एसिडिटी को ये ठीक करता है। तो Friends, ये थी जानकारी Arjun की छाल और काली मिर्च के फायदों के बारे में। I hope आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। Thank you.